भारत के प्रवीन चित्रावल ने यूथ ओलिम्पिक गेम्स में में स्ट्रिबल जंप इवेंट में कासे पदग हासिल किया। वे इस टूर्नमेंट में पदग जीतने वाले भारत के दूसरे एथलीट हैं। उनसे पहले सूरज पवार पुरुषों की 5000 मीटर पैदल चाल में रजत पदग जीत चुके हैं। भारत के अब कुल पदग 12 हो गए हैं। इन में 30 स्वन और 8 रजत भी शामिल हैं। प्रवीन 15.6-8 मीटर की दूरी के साथ स्टेज 2 में पांचवें स्थान पर रहे। हाला कि उन्हें स्टेज 1 में अच्छा प्रदर्शन करने का लाब मिला और वे कांसे पदग जीतने में सफ़ल रहे। प्रवीन ने पहली स्टेज में 15.8-4 मीटर की दूरी प्यकी थी। यूथ ओलिम्पिक के नए फॉर्मेट में चार किमी क्रास कंट्री को छोड़ कर ट्रेक अंड फील्ड की किसी भी स्परदा में कोई भी फाइनल नहीं होता ह हर्स परदा के दो राउंड होते हैं, दोनों राउंड के प्रदर्शन के आधार पर पदक विजेता तै किया जाते हैं। इस परदा का स्वन्ड क्यूबा के अलजे इन रोड याज ने जीता। उन्होंने कुल 34.18, स्टेज 1 में 17.14 और स्टेज 2 में 17.04 मीटर की दूरी तै